नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आशु। आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel XYZ SAB KUCHH। LMV license पर बड़ा फैसला। हाँ जी दोस्तों, LMV लाइसेंस पर ये जो फैसला है, इस ऑर्डर ने सारी कन्फ्यूज़न दूर कर दी। जो ड्राइवर भाई LMV लाइसेंस से गाड़ी चलाते हैं और वो डर डर के चलाते हैं कहीं हमारा चालान ना कट जाए, कहीं हमें पुलिस वाला पकड़ ना ले, तो दोस्तों इस आर्डर को देखने के बाद आपकी सारी कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगी। फिर आप खुल के गाड़ी चलाएंगे, आप किसी भी पुलिस वाले से नहीं डरेंगे। चलिए मैं आपको ऑर्डर दिखाता हूँ, पूरी जानकारी ऑर्डर की देता हूँ।
जी हाँ दोस्तों, ये है वो आर्डर, ये तीन पेज का आर्डर है दोस्तों। और ये तीन पेज का आर्डर जो है government of India, ministry of road transport and highway, यानी कि दोस्तों केंद्रीय परिवहन विभाग द्वारा जारी किया गया है। और इसमें LMV लाइसेंस के नियम के बारे में बताया गया है कि आप LMV लाइसेंस से कौन-कौन सी गाड़ियां चला सकते हैं। तो दोस्तों पहला जो ये पेज है इसमें क्या-क्या जानकारी दे रखी है वो मैंने पढ़ ली है, ये इंग्लिश में है, मैं आपको इसका हिंदी में उच्चारण करके बताता हूँ। तो पहले पेज में ये लिखा हुआ है कि तमाम राज्यों की, जितने भी हमारे भारत में राज्य हैं उन सभी राज्य के अधिकारियों को, आरटीओ ऑफिसर को, वहाँ के राज्यों को ये सूचना दी जाती है कि LMV लाइसेंस के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने जो 2017 में एक आदेश जारी किया था, यानी कि एक जजमेंट लिया था, उस जजमेंट के माध्यम से हमने ट्रांसपोर्ट विभाग में कुछ तब्दीलियां की हैं लाइसेंस डिपार्टमेंट में। तो उसकी जानकारी मैं इस आदेश आर्डर के माध्यम से आप सभी को दे रहा हूं और ये सभी आप सभी राज्य वालों को ये माननी पड़ेंगी। यानी कि ये जो आर्डर है इसकी कॉपी सभी राज्यों में भेज दी गई है 2018 में। ठीक है दोस्तों, अब ये जो है आर्डर सभी राज्यों को मानना पड़ेगा। लेकिन दिक्कत दोस्तों तब आती है, ये राज्य मानते तो हैं लेकिन उन राज्य की कई जगह पे ट्रैफिक पुलिस हो या फिर वैसी पुलिस हो, अगर वाहन को रोक लेते हैं, उनको इसकी जानकारी नहीं होती है, तब वो आपको परेशान करते हैं, आपका चालान काट देते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपके पास ये आर्डर की कॉपी आपके मोबाइल में होगी, आप उनको ये दिखाएंगे तो आपका चालान वो नहीं काटेंगे। अगर वो फिर भी आपका चालान काट देते हैं तो आप कोर्ट में इसको चैलेंज कर सकते हैं, उस अफसर की नौकरी पे बन जाएगी दोस्तों, वो नौकरी से बर्खास्त भी हो सकता है। ठीक है, पहले पेज में तो ये लिखा हुआ है कि आप इसको आर्डर को अपने राज्यों में जो है सख्ती से लागू करें और जो सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दी है उसके अनुसार आप ट्रांसपोर्ट विभाग में अपने यहाँ पे तब्दीलियाँ करें और सभी को ये जानकारी दें। ठीक है, दूसरे में भी दोस्तों मैं बताता हूँ, दूसरे आर्ट, दूसरे पेज पे क्या लिखा।
तो दोस्तों लिखा है।
अब मैंने ये दूसरा पेज खोल लिया और दूसरे पेज को भी मैंने पढ़ लिया है और दूसरे पेज पे दोस्तों ये लिखा हुआ है कि अगर आपकी गाड़ी का वजन साढ़े सात हज़ार यानी कि सात हज़ार पाँच सौ, अगर आपकी गाड़ी का वजन और उस पर लोडिंग होने वाले सामान का टोटल वजन, यानी कि दोस्तों मैं टोटल वजन की बात कर रहा हूँ, गाड़ी का और लोडिंग का, ठीक है, टोटल वजन अगर 7500 किलोग्राम से कम है तो वो लाइट मोटर व्हीकल में आपकी गाड़ी आती है और उस गाड़ी को आप LMV लाइसेंस से चला सकते हैं, आपका कोई भी चालान नहीं काटेगा, चाहे वो गाड़ी प्राइवेट हो या फिर वो कमर्शियल हो। दोस्तों सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट आया था उसमें जजमेंट में उन्होंने कहा था कि किसी भी ड्राइवर के पास अगर LMV लाइसेंस है और अगर वो चार पहिया वाहन चलाता है, चाहे वो प्राइवेट हो या फिर कमर्शियल हो, और उसके पास LMV लाइसेंस है तो आप उसका चालान नहीं काट सकते। आप उसको ये नहीं कह सकते हैं कि आप कमर्शियल गाड़ी के लिए जो है कमर्शियल लाइसेंस बनवाइए और प्राइवेट गाड़ी के लिए प्राइवेट लाइसेंस बनवाइए। सुप्रीम कोर्ट ने यह जजमेंट दिया है कि चार पहिया वाहन चलाने का लाइसेंस अगर उसके पास है तो वो कोई भी गाड़ी चला सकता है, चाहे वो प्राइवेट हो या फिर कमर्शियल हो। ठीक है दोस्तों, इसमें साढ़े सात हज़ार किलो का जो वजन दे रखा है, सात हज़ार पाँच सौ किलोग्राम का, उसके अंदर दोस्तों आपका ऑटो आ जाता है, कार आ जाती है और ट्रैक्टर आ जाता है, रोड रोलर आ जाता है, इस प्रकार की तमाम गाड़ियां जो हैं वो आ जाती हैं। ठीक है, दूसरे पेज में ये लिखा हुआ। चलिए मैं तीसरे पेज को दिखा। तो दोस्तों सबसे खास और महत्वपूर्ण पेज है ये तीसरा पेज। ठीक है, यहाँ पे बिल्कुल साफ-साफ परिवहन मंत्रालय ने लिख दिया है, ये आर्डर जारी कर दिया है, आप इसको पढ़ लीजिए। आपको जब लगता है ना कि आशु भाई मैं आपको झूठ गलत जानकारी दे रहा हूँ, तो आप इस आर्डर को पढ़ लीजिए। इसमें बिल्कुल साफ-साफ लिखा हुआ है, मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। इस तीसरे पेज में जो है सबसे खास और मुख्य चीज़ लिखी हुई है दोस्तों, यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि किसी भी व्यक्ति के पास अगर LMV लाइसेंस है तो उसको किसी भी प्रकार का कोई अलग से इंडोर्समेंट, यानी कि किसी भी प्रकार का कोई भी उस पर लाइसेंस चढ़वाने की आवश्यकता नहीं है, जब तक कि वो मीडियम और हैवी गुड्स एंड पैसेंजर, हाँ जी दोस्तों, जब तक कि वो मीडियम गाड़ी और हैवी गाड़ी, चाहे वो लोडिंग वाली हो या फिर पैसेंजर वाली हो, नहीं चलाने का मन बनाता है, तब तक उसको LMV लाइसेंस के अंदर इंडोर्समेंट, सेपरेट इंडोर्समेंट कराने की कोई आवश्यकता नहीं है। कहने का मतलब ये है दोस्तों, अगर आपके पास एक LMV लाइसेंस है और आप हल्की गाड़ी चलाते हैं और मीडियम और हैवी गाड़ी आप नहीं चलाते हैं, तो आपको किसी भी प्रकार का अपने लाइसेंस में तब्दीली कराना या फिर कुछ और चढ़वाने की आवश्यकता आपको नहीं है। आप LMV लाइसेंस से 7500 किलोग्राम की जो है गाड़ियाँ चला सकते हैं। ठीक है, अगर आपको हैवी गाड़ी चलानी है या फिर मीडियम, मीडियम या फिर हैवी गाड़ी चलानी है, चाहे वो लोडिंग वाली हो या पैसेंजर वाली हो, तभी आपको इंडोर्समेंट करानी है, नहीं तो नहीं करानी है। और आप यहाँ पे साफ-साफ लिखा, अगर आपके पास LMV लाइसेंस है, ठीक है दोस्तों, तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, आप LMV लाइसेंस से motorcycle with gear, motorcycle without gear, light motor vehicle, light motor vehicle goods और पैसेंजर। लाइट मोटर व्हीकल मैंने आपको बता दिया, जिसमें कि car, auto, tractor, road roller, इस प्रकार की गाड़ियां आती हैं, जिनका टोटल वजन मिला के और लोडिंग वाला टोटल वजन मिला के 7500 किलोग्राम हो, वो एलएमवी कैटेगरी में आती हैं दोस्तों, ठीक है। चाहे वो गुड्स हो, गुड्स यानी कि लोडिंग वाली हो, पैसेंजर यानी कि सवारी वाली हो, ये वाली गाड़ी आप चला सकते हैं। और देख यहाँ पे लिखा हुआ ई, ई रिक्शा भी चला सकते हो आप LMV लाइसेंस से, और साथ में ई कार्ट भी चला सकते हो। ई रिक्शा और ई कार्ट ये दोनों अलग-अलग चीज़ दोस्तों होती हैं। ई रिक्शा होता है सवारी, अ, ढोने के लिए और ई कार्ट होता है माल ढोने के लिए, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये जो तीनों कॉपियां हैं इसमें लास्ट वाले जो पेज पे मैंने आपको जानकारी दी है कि अगर आपके पास LMV लाइसेंस है तो आप ये चार प्रकार की गाड़ियां चला सकते हैं, आपको इसमें कोई भी ऐड कराने की आवश्यकता नहीं है। काफ़ी सारे जो हमारे सब्सक्राइबर भाई हैं वो मैसेज करते हैं, भाई हमें पुलिस वाले परेशान कर रहे हैं कि आपको मोटरसाइकिल चलाने के लिए एल एम वो, अ, एम सी डब्ल्यू जी का लाइसेंस में ऐड कराना पड़ेगा। तो भाई ऐड कराना पड़ेगा तो ये ministry of road and transport highway का जो आर्डर है 2018 से ही लागू कर दिया गया है। पुलिस वाले इस कानून को क्यों नहीं मानते? अगर नहीं मानते हैं आप ये आर्डर उनको दिखाइए और वो तब भी नहीं मानते तो आप उसको कोर्ट में चैलेंज कर सकते हो, उनकी नौकरी पे बन जाएगी। पहले आप उनको ये आर्डर दिखाइए कि ministry of road and transport highway ने ये आर्डर पास किया है जिसमें आप motorcycle with gear, motorcycle without gear, light motor vehicle, goods and passenger और ई रिक्शा, ई कार्ट सभी गाड़ियां LMV लाइसेंस से चला सकते हो। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ आपको सारी जानकारी मिल गई होगी, आपकी सभी कन्फ्यूजन दूर हो गई होगी दोस्तों। अब आप बेझिझक बिना डरे हुए LMV लाइसेंस से इतने प्रकार की गाड़ियाँ चला सकते हैं, चाहे वो कमर्शियल हो चाहे वो प्राइवेट हो। मिलते किसी और जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।